अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोग को Urdu की दूसरी जमात में Urdu में मज़मून बताने जा रही हूँ। मज़मून यौम जमहूरिया, छब्बीस जनवरी। छब्बीस जनवरी नज़दीक है, छब्बीस जनवरी आने वाली है, तो हमें पता होना चाहिए कि छब्बीस जनवरी हम क्यों मनाते हैं। तो आज हम जानेंगे कि छब्बीस जनवरी हम क्यों मनाते हैं। हिंदुस्तान में छब्बीस जनवरी एक कौमी त्यौहार का दिन है। इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। छब्बीस जनवरी 1950 को हिंदुस्तान में अपना कानून नाफिज हुआ था। आज़ाद हिंदुस्तान के लिए ज़रूरी था कि इसके अपने कवानीन बनाए जाएं। कानून की जमा है कवानीन। हम लोग, हम हिंदुस्तान वासियों का तीन अहम कौमी त्यौहार है। पंद्रह अगस्त, जिसे हम स्वतंत्रता दिवस कहते हैं हिंदी में, छब्बीस जनवरी, जिसे हम गणतंत्र दिवस कहते हैं हिंदी में, और दो अक्टूबर गांधी जयंती। ये तीन हम लोग का अहम त्यौहार है, कौमी त्यौहार है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके दूसरे साथियों ने कवानीन की एक ज़ख़ीम किताब तैयार की, जिसका नाम दस्तूर हिंद रखा गया। इस नए कानून के ज़रिया हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क बन गया। इस नए दस्तूर पर सबसे पहले 26 जनवरी 1950 को अमल किया गया, इसलिए 26 जनवरी को हम यौम जमहूरिया कहते हैं। हम लोग को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को आज़ादी मिल गई थी और 26 जनवरी को यहाँ का कानून लागू हो गया था। 26 जनवरी को पूरे हिंदुस्तान में यौम जमहूरिया मनाया जाता है। आज के दिन 26 जनवरी के दिन सरकारी और गैर सरकारी इमारतों पर तिरंगा लहराया जाता है। स्कूल और कॉलेजों में बहुत धूम मची होती है, वहाँ तिरंगा लहराया जाता है, कौमी गीत गाए जाते हैं। दिल्ली में 26 जनवरी के दिन सुबह से ही धूमधाम रहती है। राष्ट्रपति भवन से लाल किला तक मेल मीलों लंबा जुलूस निकला हुआ होता है, जुलूस लगा रहता है। 26 जनवरी को बच्चे बहुत खुश होते हैं, तरह तरह की मिठाइयाँ मिलती हैं जिसे बच्चे खरीद कर खाते हैं और अपने घरों पे भी झंडा लहराते हैं। सबको अच्छे से अपने नोटबुक पे नोट कर लेना और याद कर लेना। खुदा हाफिज़।